Now students will study electrolysis of water. Electrolysis of water individually बहुत इंपॉर्टेंट एक्टिविटी, एक दो इंपॉर्टेंट, uh, क्वेश्चंस उसके ऊपर बन सकते हैं, मैं साथ साथ कराती हूँ। इलेक्ट्रोलिसिस का मतलब मैंने फिर से आपको बताया कि water molecule split by the presence of और थ्रू द इलेक्ट्रिसिटी, तो उसको हम लोग यहाँ पे बोलेंगे इलेक्ट्रोडिकम्पोजिशन या फिर इलेक्ट्रोलिसिस। तो सबसे पहले किया क्या है देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पे एक प्लास्टिक मग लिया है, तो ये कंटेनर जो आपको दिखाई दे रहा है ये प्लास्टिक मग है। प्लास्टिक न-, मग का जो राउंड बॉटम है उसमें दो होल किए हैं ड्रिल की हेल्प से, और वहाँ पे दो स्टॉप रबर कॉर्क ताकि लीकेज नहीं हो बिल्कुल भी और फिक्स हो जाए। उसमें एक तरफ anode हमने फिक्स किया है और दूसरी तरफ हमने कैथोड फिक्स किया है। Anode पॉजिटिवली चार्ज टर्मिनल होता है और कैथोड नेगेटिवली चार्ज टर्मिनल होता है। इन दोनों को स्विच से और उसके साथ 6 वोल्ट की एक बैटरी के साथ कनेक्ट कर दिया है। अंदर दोनों ग्रेफाइट के इलेक्ट्रोड्स आपने लगाए हैं एंड साथ में ऊपर से टेस्ट ट्यूब के साथ इसको कवर किया है टू कलेक्ट द गैस, और ये आपका वाटर। यहाँ पे याद रखिए वाटर के साथ में कुछ आयंस एसिड के भी मिलाए हैं, यानी इसको बोलेंगे we have taken acidified water. Water के अंदर आयंस हमने यहाँ पर आयंस की प्रेजेंस क्यों ज़रूरी है बता देती हूँ। वाटर के साथ कुछ आयंस मॉलिक्यूल जैसे ही आप मिलाएँगे तो उसमें क्या होगा, आपका आयन फॉर्मेशन की वजह से इलेक्ट्रिक करंट आराम से पास हो जाएगा, अदरवाइज इलेक्ट्रिक करंट पास नहीं होगा। तो एसिडिफाइड वाटर में इलेक्ट्रिक करंट आसानी से पास हो जाता है बिकॉज वहाँ पे आप क्या कर रहे हैं, एसिडिफाइड मतलब एसिडिक आयंस आप मिला रहे हैं, यानी एच आयंस इसके अंदर आप ऐड कर रहे हो ताकि कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी ईजिली हो जाए। चलिए देखते हैं अब यहाँ पर हमने किया क्या है। तो इलेक्ट्रोलिसिस पहले बताया, when electric current is passing through acidified water, फिर से एसिडिफाइड का मतलब यहाँ पर है एसिड ऐड किया है आपने इसके अंदर, तो ये रहा आपका एसिडिफाइड वाटर यहाँ पे हमने लिया है। And bubbles are formed at both the ends, तो देखो ये बबल्स बच्चों नजर आ रहे हैं, तो ये दोनों एंड्स पे आपके फॉर्म करेंगे। एंड मतलब anode या कैथोड की वो बात कर रहे हैं। चलिए उसके बाद हम करते हैं रिएक्शन में हुआ क्या है। तो रिएक्शन में वाटर मॉलिक्यूल, ये रहा आपका water decomposition, water molecule electric current की हेल्प से आपकी H2 और O2 दोनों गैसेस पे आपका हो जाता है कलेक्ट। यहाँ पे बनता कैसे है, तो यहाँ थोड़ा सा मैं आपको हेल्प करूंगी। जो नेगेटिवली चार्ज, ये आपका, अ, अ, नेगेटिवली चार्ज कैथोड है, ये रहा आपका कैथोड, और पॉजिटिवली चार्ज anode है। आपका जो यहाँ, अम, हमें मिल रहा है रिएक्शन में, तो वो एक एच आयन हमारे पास है और दूसरा ओ नेगेटिव आयन आपके पास है। यहाँ पे आप देखेंगे ये पॉजिटिव आयन है, it will move towards नेगेटिवली चार्ज पार्ट, यानी ये आपके पास कैथोड के पास आपका ये पहुँच जाएगा। तो हाइड्रोजन का जो कलेक्शन है वो आपका कैथोड पर है, याद रखिए अच्छे से उसको। ये आपका नेगेटिवली चार्ज पार्ट है, O2 बनाएगा तो सही, लेकिन कहाँ पहुँच जाएगा? पॉजिटिव चार्ज यानी anode पर आपका ऑक्सीजन है, तो ऑक्सीजन anode पे है, ये आप याद रखिए। और जो आपका हाइड्रोजन है वो आपका कैथोड के साथ कनेक्टेड है, ये आपको याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट बच्चों। अब आते हैं कि ठीक है, कैसे आइडेंटिफाई करोगे कि दोनों गैसेस में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन है? तो आप याद रखिए जो आपकी H2 gas है वो कंबस्टिबल गैस है, कंबस्टिबल गैस है तो जैसे ही आप उसके पास में मैच स्टिक ऐसे लेकर जाएँगे तो वो पॉप साउंड के साथ बर्न करेगा। ये उसका पॉप साउंड टेस्ट भी है H2 presence के लिए, तो आपका पॉप साउंड के साथ बर्न करेगा। दूसरा जो O2 है वो सपोर्टर है कंबस्टन की, तो आराम से आपको पता चल जाएगा। लेकिन यहाँ जो बेसिक और बहुत इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन बनता है वो ये है कि देखिए एक तरफ जो आपका कैथोड है यानी नेगेटिवली चार्ज है, वहाँ पे गैस का अमाउंट ज़्यादा है, और जो आपका anode पॉजिटिवली चार्ज है यहाँ पे आपके गैस का अमाउंट कम है। ऐसा क्यों है? तो पहले तो ये याद रखिए, हाँ ऐसा है कि जो H2 है वो डबल अमाउंट में बनेगी ऑक्सीजन से हमेशा। H2 formed on cathode will be in double amount, perfectly alright. लेकिन क्यों डबल अमाउंट में बनेगी जरा देख लेते हैं उसको, उसकी वजह रीजन मैं आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर देती हूँ। देखिए बेटा जी, बैलेंस किया मैंने तो ये आप, आप मेरे पास आ गया two H two O, two H two and O two. अब मैं क्या करती हूँ, अब इसको सिंप्लीफाइड कर देती हूँ। सिंप्लीफाइड मतलब इसको मेरे को टू से मैंने डिवाइड किया, सबको टू से डिवाइड कर दिया मैंने, तो मुझे जो रिएक्शन मिलेगी वन वाटर मॉलिक्यूल, एक वाटर मॉलिक्यूल या मोल है मेरे पास, ये टू का ये भी वन हो जाएगा because मैंने टू से डिवाइड किया, वन को लिखने की जरूरत ही नहीं है, तो मैंने लिखा है एच टू यहाँ पर। लेकिन यहाँ पे अगर मैं टू से डिवाइड कर रही हूँ तो one by two O two बनेगा, यानी बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये। एक वाटर मॉलिक्यूल स्प्लिट होता है एक हाइड्रोजन में और half O two molecule form करता है। अगर हाफ ओ टू मॉलिक्यूल यहाँ पे है तो उसका मतलब क्या हुआ कि complete H two one H two one molecule है, लेकिन ओ टू कितना हो गया, हाफ। तो हमेशा जो ये रेशियो में बनेंगे वो किस में बनेंगे आपका, टू इज टू वन के रेशियो में या फिर वन इज टू हाफ के रेशियो में। तो इसका मतलब ये ऑक्सीजन साइड है और ये हाइड्रोजन साइड है, तो ये हमेशा जो भी आपकी ऑक्सीजन है उसका अमाउंट आधा होगा किसके अमाउंट से, हाइड्रोजन के अमाउंट से। एंड that is why किस पर जहाँ पे आपकी हाइड्रोजन बन रही है वो डबल द अमाउंट है, और जो डबल बनेगा वो हाइड्रोजन गैस का होगा, फॉर श्योर याद रखेंगे। बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है ये।
चलिए उसके बाद हम नीचे आ जाते हैं Displacement Reaction. अब Displacement में क्या होता है? Displacement का मतलब होता है किसी चीज़ को हटाना, डिस्प्लेस करना और उसकी जगह खुद ले लेना। लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ से मेटल्स हैं। क्या किया हमने, हमने दो आयरन नेल लिए आपके, दोनों आयरन नेल्स को हमने कहाँ पे डिप किया, कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन बनाया। कॉपर सल्फेट को वाटर में ऐड किया तो सोल्यूशन का कलर हो जाता है ब्लू। अब क्या किया, उसके साथ में आयरन नेल को उसके साथ कुछ टाइम के लिए डिप करा, स्टैंड के साथ उसको अनइंटरप्ट छोड़ दिया। आफ्टर अ वाइल आप देखेंगे कि आयरन नेल को बाहर निकालेंगे तो आयरन नेल जैसे पहले था वैसा नहीं है, उसके ऊपर रेड डिपॉजिशन आ गया है। और जो कॉपर सल्फेट पहले ब्लू था वो भी ग्रीनिश फेड कलर का हो गया है। क्यों ऐसा क्यों हुआ वो मैं आपको अब एक्सप्लेन करती हूँ क्यों ऐसा हुआ। आयरन नेल मेरा एफई का बना हुआ था, कॉपर सल्फेट मेरा ब्लू कलर का एक सोल्यूशन है। तो जैसे ही मैंने इस आयरन नेल को कॉपर सल्फेट के ब्लू सोल्यूशन में डाला, आफ्टर अ वाइल या धीरे धीरे अब आपका होता क्या है, आयर, आपका एफई, एफई जो आयन है, याद रखें हमेशा Displacement वहां पॉसिबल है जहां पे जैसे आयरन मैंने लिया तो वो कॉपर से ज्यादा रिएक्टिव है, कॉपर से ज्यादा रिएक्टिव है, तो उस केस में ये आयरन इस कॉपर को यहाँ से हटा देगा, डिस्प्लेस कर देगा। उस केस में ये कॉपर चला जाएगा तो उसकी जगह क्या आ जाता है, आयरन। जैसे आयरन इसकी जगह आता है तो ये बन जाता है ferrous F E S O four आपका बन जाता है, यानी आयरन सल्फेट बना और यहाँ से क्या बाहर आ गया आपका, क्या बाहर आ गया बच्चों, ये आपका कॉपर बाहर आ गया। अब कॉपर सल्फेट तो ब्लू कलर का था, लेकिन जो फेरस सल्फेट है वो लाइट ग्रीन कलर का है, इसलिए कलर फेड हुआ क्योंकि कंपाउंड ही दूसरा बन गया Displacement की वजह से, और आपका ब्राउनिश कलर का जो कॉपर है वो अलग हो जाता है। लेकिन याद रखिए अगर मैं इस रिएक्शन को कुछ उल्टा करना चाहूँ और मैं कॉपर का कॉइन डाल देती हूँ फेरस सल्फेट सोल्यूशन में और वेट करती हूँ घंटों कि कुछ होने वाला है, nothing is going to happen, कुछ भी नहीं होगा। रीजन बीइंग क्योंकि copper less reactive than iron और इसके अंदर इतनी कैपेसिटी नहीं है रिएक्टिविटी सीरीज के अकॉर्डिंग कि वो आयरन को यहाँ से हटा पाए। तो इसका मतलब नो रिएक्शन नो चेंज। चलिए कुछ और एग्जाम्पल्स हैं। तो zinc, zinc granule copper sulphate में डाले मैंने, तो कॉपर सल्फेट तो ब्लू ही था, क्या बनेगा, जिंक ने क्या किया, डिस्प्लेस किया किसको, कॉपर को, फिर से कॉपर अलग, तो बना जिंक सल्फेट जो कलरलेस होता है, और कॉपर फिर से आपका रेड ब्राउन कलर का हो गया। तो जिंक में आपका कॉपर सल्फेट ब्लू से कलरलेस हो गया। अब आपके पास लेड है, लेड आपने किसमें डाला, आपका सी ओ सी एल टू में। अब यहाँ पे क्या है आपका, लेड ने इसको हटाया, P B C L two और फिर से कॉपर अलग हुआ। लेकिन याद रखें इनकी रिवर्स रिएक्शन बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, क्योंकि Reactions में more reactive metal can displace the less reactive one.
चलिए अब आते हैं Double Displacement Reaction. ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग भी है और नया भी है बच्चों। Double Displacement का मतलब हुआ कि कोई भी दो फ्रेंड्स हैं आपके, फॉर एग्जाम्पल, तो वो क्या करेंगे, सिर्फ प्लेस चेंज करेंगे अपना। क्या हो, आप मेरी जगह बैठ जाओ, मैं आपकी जगह बैठ जाता हूँ। ये Double Displacement है कि आप चेंज करेंगे मुझसे पोजीशन, तभी मैं आपसे चेंज करूंगा, आपके पास जगह है तो। तो वो बेसिकली ऐसे Reactions जिसमें रिएक्टेंट के आयंस अपनी अपनी प्लेस चेंज कर लेते हैं। कैसे करते हैं, चलिए देखते हैं। तो Reactions in which there is an exchange of ions, exchange of ions between the reactants. तो मेरे पास है यहाँ पर सोडियम सल्फेट Na2SO4, किसके साथ मैंने रिएक्ट कराया, बेरियम क्लोराइड के साथ में। क्या बनेगा आपका यहाँ पर, barium sulphate and sodium chloride, ये आपका बन जाएगा दोनों में। अब यहाँ इसको ध्यान से मैं समझा देती हूँ, आयन एक्सचेंज हो कैसे रहा है बच्चों, ध्यान से देखेंगे। तो मैं इसको नीचे ले आती हूँ, रिएक्शन को यहाँ ले आती हूँ। मेरे पास है Na2SO4 और साथ में क्या है BaCl2। उसको ध्यान से देखते रहिए। ये जो आपका है ये Na पॉजिटिव और SO4 नेगेटिव में, ये आयन सेंस के बच्चों। सॉल्ट हमेशा एक पॉजिटिव नेगेटिव आयन से बनेगा और ये आपका पॉजिटिव और ये आपका नेगेटिव है। ये कैसे एक्सचेंज कर देते हैं, ये जो सोडियम है, सोडियम किसका है साथ में अटैच्ड है, सल्फर के साथ में, लेकिन ये इसके साथ यानी Cl के साथ कंबाइन कर जाएगा और बेरियम किसके साथ चला जाएगा आपका, सल्फेट के साथ में। तो प्रोडक्ट जो बनेगी, बिल्कुल ये दोनों प्रोडक्ट क्या बन जाएगी आपका, BaSO4 बन जाएगा और साथ में आपका बन जाएगा यहाँ NaCl। BaSO4 का व्हाइट प्रेसिपिटेट बनेगा बच्चों, लेकिन किसकी वजह से, एक्सचेंज ऑफ आयंस की वजह से बनेगा। Double Displacement क्यों बोल रहे हैं, बिकॉज डबल Na का पोजीशन भी चेंज हुआ और बेरियम का भी चेंज हुआ, ऐसे ही नेगेटिव चार्ज सल्फेट का भी और आपका Cl का भी हुआ। इस केस में व्हाइट प्रेसिपिटेट, तो अब यहाँ पे आप देखिए Double Displacement आपने बोला दो रिएक्टेंट है, दो ही प्रोडक्ट बन रहे हैं पर उनके एक्सचेंज स्वैप कर रहे हैं। ऐसी अब आता है प्रेसिपिटेट रिएक्शन, वन मार्क में बिल्कुल पूछ सकते हैं, व्हाट डू वी अंडरस्टैंड, और इसकी आप एग्जाम्पल दीजिए आप यहाँ पर बेटा। तो आपको प्रेसिपिटेट रिएक्शन एक ऐसी रिएक्शन है जिस रिएक्शन में प्रेसिपिटेट फॉर्म करता है, जैसे यहाँ पे व्हाइट प्रेसिपिटेट फॉर्म कर रहा है, तो ये रिएक्शन आपकी प्रेसिपिटेट रिएक्शन है। If, if somebody will ask for an exam precipitate reaction का, तो आप बेरियम सल्फेट और बेरियम, ये आपका सोडियम सल्फेट और बेरियम क्लोराइड वाला एग्जाम्पल आप लिख लीजिए। अदर देन दिस अगर पूछते हैं तो फिर आप ये रिएक्शन लिखिए। ये आपका लेड नाइट्रेट है, किसके साथ रिएक्शन कर रहा है, पोटेशियम आयोडाइड के साथ। यहाँ भी आयन एक्सचेंज होगा क्योंकि ये भी Double Displacement Reaction, तो यहाँ पे क्या बनेगा, व्हाइट लेड नाइट्रेट की जगह अब yellow precipitate of lead iodide बन जाएगा और KNO3। अब इसके आयंस देख लेती हूँ मैं, आपको बताती हूँ कैसे बन रहे हैं। तो this is another example of Double Displacement as well as precipitate reaction. अब यहाँ पे क्या हो रहा है आपका, लेड नाइट्रेट साथ में क्या है आपका बच्चा? के आई है। अब इनके देखते हैं यहाँ पर पी बी है positively charge, N O three negatively charge, K positively charge and I negatively charge, right. तो अब ये जो पी बी है ये किसके साथ बन गया आपका? आई के साथ बन गया, राइट। अब के किसके साथ बचा? पॉजिटिवली चार्ज है तो एन ओ थ्री के साथ बना लेगा। तो रिएक्टेंट में क्या आ जाएगा आपका यहाँ पर? पी बी आई टू आ जाएगा और साथ में आ जाएगा के एन ओ थ्री। इस तरह से आयन फॉर्मेशन और उनके एक्सचेंज की वजह से हमेशा आपका Double Displacement Reaction होता है। और Double Displacement बोल रहे हैं क्योंकि दोनों रिएक्टेंट अपने आयंस एक्सचेंज कर रहे हैं। तो ये दोनों बहुत अच्छे एग्जाम्पल्स हैं प्रेसिपिटेट Reactions के भी और एज वेल एज आपका जो है आप, अ, ये, अ, Double Displacement Reaction का भी। तो अभी मैंने आपको बताया कि आपके पास water activity by is in double amount, which cathode which gas, then displacement reaction, always most reactive metal या फिर more reactive metal will displace the, uh, other one. अगर हम उसको ऑपोजिट करना चाहें तो हम नहीं कर पाएंगे बिकॉज वो Displacement पॉसिबल नहीं होगा। Double Displacement एंड प्रेसिपिटेशन में तो दोनों मैंने आपको बताया आयन एक्सचेंज की वजह से वो रिएक्शन पॉसिबल होते हैं।